एक बड़ी खबर है और वो अहम जानकरी प्रिधान मंत्री नरेंदर मोदी से जुड़ी हुई तब इलाडू के दोरे पर है और जब वहाँ पर पहुँचे समुद्र किनारे में तो कुछ इस तरीके का नजारा आया बेहत खुबसूरत तस्वीरे इससे पहले के तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई थी जब शिरलंका पहुँच रहे थे और सोशल मीडिया पर बहार आ गई थी ट्रेंड की बाइकाट माल दे लेकिन ये हमारे देश का हिस्सा बेहत खुबसूरत तस्वीरे अशोक स्थम यहां पर बना हुआ है और ऐसे में पुष्प अर्पित करते हुए प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी तमिलाडू के दोरे पर है कल की तस्वीरे इसलिए भी खास थे क्योंकि कुछ मंदिर ऐसे थे जहां पर प्रधान मंतरी पहले ऐसे पीम बन गए हैं जिन्नोंने वहां मंदिरों का रुख किया और हमेशा एक अलग तस्वीर एक अलग अंदाज प्रधान मंतरी का नजर आता है जब अलग राज्ये में जाते हैं देश के किसे भी कोने में जाते हैं आज एक अलग अंदाज पुषपांजली शीश नवाना साथी समूंदर किनारे टहलना फिर दूरबिन स चहल कदमी करते हैं पक्षियों को देखना या फिर खुबसूरत नसारे को देखना आरीचल मुनाई पॉइंट है यहां पहुंचे हैं पुषपांजली शीश नवाना पुषपांज करते हुए अब सनातन धर्म में हर एक चीज़ हमारे लिए बेद खास होती है चाहे जल की बात करें वायू की बात करें मिट्टे की बात करें आसमान की बात करें हमारे लिए हर एक चीज़ खास और ऐसे में पुषपार्पित करते हुए पुषपांज मंत्री नरेंद्र मोदी जल के सामने समुद्र के किनारे आरीचल मुनाई पॉइंट जिसकी अपनी एक खास महत और ये बेहत खासपल हर एक देश वासी के लिए क्योंकि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर पहुंचे हैं सभी देश वासियों की वो यहां पर अगवाई करते नजर आ रहे हैं और योगा भी उन्हें किया समुद्र के किनारे बैठ कर वो योगा करते भी नजर आए अनुलों विलों वो यहां पर कर रहे हैं और हमेशा योगा को उन्हें बढ़ावा दिया है और आज इंटरनाशनल योग डे भी मनाया जाता है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने हमेशा उसे बढ़ावा दिया और वो योग करते भी समुद्र किनारे नजर आए और समु क्योंकि लोगों में क्रेस बहुत है अपने प्रुधान मंत्री को लेकर नरेंद्र मोधी को लेकर वो क्या करते हैं कहां जाते हैं क्या उनकी दिन चरया है क्योंकि आज तो भच्चा भी जानता है कि महस चार घंटे सोते हैं प्रुधान मंत्री नरेंद्र मोधी बाकी काम वो करेंगे जल लेंगे प्रान प्रतिस्ठा होगी और आज भी वही धार्मिक माहोल नजर आ रहा है सुनातन धर्म की जो एक परमपरा है सुर्य को जल देना वो जल देते भी नसर आए और समुद्र का ये जल समुद्र के किनारे पुष्प वर्शा की गई यहाँ पर जरा देखेगा समुद्र किनारे खुबसूरत नजरा अरिचल मुनाई पॉइंट पर पुधार मंतरी नरेंदर मोधी पहुँचे और वहां के जो रहवासी हैं वहां के जो लोग है वो खुद को गौरानवित महसूस कर रहे हैं आप कोई एक जानकारी दे दे इसकी महता हम बार बार कह रहे हैं कि इसकी महता आकर क्यों है क्योंकि आप जानते हैं कि रमाइन में जब भी राम सेतू का जिक्र आता है तो हर कोई जानता है कि ये कितना सत्य है क्योंकि नासा ने इसे डिकलेर कर दिया कि दूर से भी यानि कि अंतरिक्ष से भी वो राम सेतू की जलक नजर आती है और वो राम सेतू इसी पॉइंट से उन्हों ने यहीं से इसकी शुरॉआत की थी तागी इसे पार कर श्रिलंका पहुचा जा सके National आज वो चोर है जहां से इसकी शुरुआती यानि कि वो रामसेतू बीच की वो कड़ी और समुदर के दो किनारे कुछ दिन पहले वो किनारा दिखाया था आज ये किनारा अपने आप में वेह शांदार तस्वीर धनुश कोडी जिसे कहा जाता है अरिचल मुनाई धनुश प्रधारी हैं महत है उन्होंने भी एक खास सम्मान भेजा है आयोत्या पहुंचाने के लिए शुरी राम मंदिर में पहुंचाने के लिए और वो भेंट जो की गई थी वो कल की तस्वीरे भी हमने आपको दिखाई थी जब मंदिरों का रुक किया था रामेश्वर मंदिर पहुंचे थे प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी इसके लावा तमाम ऐसे मंदिर पहुंचे थे जहां पर पहले प्रधान मंत्री बन गए हैं नरेंदर मोदी जो की पहली बार कोई प्रधान मंत्री उस मंदिर में गया हो इसके लावा रामायन के प्रसंग का भी उलेक वहां क जिस पत्थरों पर लिखा गया था शिरी राम और वो समुंदर के पानी में तैरने लगे थे और आज भी पत्थर तैरते आपको मिल जाएंगे कोई सिद्ड नहीं कर पाया कि आखे ये पत्थर पानी में तैरते कैसे है क्योंकि ये राम सेतू से बने हुए पत्थर है यानि कि पत्थरों से राम सेतू बना था और जिस पॉइंट से जहांसे शुरुआत हुई थी वही पॉइंट जहांपर प्रधान मंत्री नरेंद्र पहुँचे शीशनवाया, पुश परपित के और बेहत खास स्वीरे आपके सामने अरीचल मुनाई पॉइंट पहुँचे है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और जब भी कोई ऐसी जगा पर पहुँचता है चाये वो किसी भी पत पर काबिज हो तब वो सिर्फ एक भक्त होता है, एक आम इनसान होता है और भक्ती से सराबोर होता है वही तस्वीरे वही भाव आज प्रधान मंती नरेंद्र मोदी के चहरे पर नजर आ रहे हैं